हेलो माय डियर स्टूडेंट्स, कैसे हैं डियर स्टूडेंट आप लोग? आप लोगों के लिए Lady of Justice का नया स्टेचूज आया हुआ है और ये भारतीय परिवेश में इसको जो लाया गया है, ये क्यों लाया गया है, इसमें क्या चेंजेस किया गया है, जो पुराने वाले स्टेचूज थी उसमें इसमें क्या-क्या अंतर रखा गया है, वो एक एक करके हम आप लोग को इस आज वीडियो में बताते हैं। देखिए, ये जो आज का वीडियो है ये उन स्टूडेंटों के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है जो जुडिशल सर्विसेज की तैयारी कर रहे हैं, हायर जुडिशल सर्विसेज की तैयारी कर रहे हैं, apo की तैयारी कर रहे हैं या Law के किसी भी फील्ड से जुड़े हुए हैं, उनके लिए ये बहुत ही इम्पोर्टेंट वीडियो है। और आज जो आज आप लोग को बताए जा रहे हैं, कानून की आंखों से हटी पट्टी और तलवार की जगह हाथ में आया संविधान। आप देख रहे हैं कि जो ये नया स्टैचूज़ है, इसमें दायां हाथ में वो तराजू ली हुई है और जो बायां हाथ है उसमें तल, संविधान ली हुई है। तो अब ये न्याय की जो मूर्ति है इसमें क्या-क्या परिवर्तन किया गया है, इसको हम आप लोगों को पूरा डिटेल में बताएंगे। और ये आगे आने वाले एग्जामिनेशंस के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है जो लोग जुडिशरी की तैयारी कर रहे हैं। जैसे बिहार का जुडिशरी का इंटरव्यू होने जा रहा है नवंबर में, बिहार का जो एडीजे का इंटरव्यू होने जा रहा है, अन्य स्टेट में यूपी, उत्तराखंड, झारखंड, राजस्थान, दिल्ली, जहां पर भी जुडिशरी, apo, हायर जुडिशल का एग्ज़ाम है, वहां पर ये अब ये क्वेश्चंस आने ही आने हैं। तो dear student, I am Harsh Behari Srivastava, law experts, Pariksha refresher, online law classes from Allahabad. Pariksha refresher एक ऐसा चैनल है जिसमें आप लोग को हर समय Law के कोई ना कोई इवेंट्स डेली बताए जाते हैं और वो इवेंट्स बताए जाते हैं जो एग्जामिनेशन के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत इंपॉर्टेंट है। तो आप लोग को मेरा ये सजेशन है कि जिन लोगों ने Pariksha Refresher यूट्यूब चैनल को नहीं सब्सक्राइब किया है वो जल्दी से जल्दी सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि एक बार अगर आप चैनल को सब्सक्राइब कर लेते हैं तो आगे के समय में जो भी वीडियो बनेगा वो आपके सिस्टम पर इंडिकेट करने लगेगा कि Pariksha Refresher Law क्लासेस का कोई नया वीडियो आ गया है। इसमें आप लोग को हायर जुडिशियल, जुडिशियल या apo की कोई वैकेंसी आती है उसके बारे में बताया जाता है। जब एग्जामिनेशन होता है तो उसके पेपर को एनालाइज किया जाता है, आप लोग के लिए कट ऑफ बताया जाता है। मेंस के लिए आप लोग को important section, important case law बताए जाते हैं। इंटरव्यू में आपको ढेर सारी टिप्स बताई जाती है और जो student Pariksha refresher online law classes से सेलेक्ट होते हैं उनसे आप लोग को चैनल पर मिलवाया जाता है। अभी आपने देखा कि बिहार के apo में पर इस क्लासेस से, Pariksha refresher online law classes से पचपन स्टूडेंटों ने सिलेक्शन लिया।
इस बार जो बिहार की जुडिशरी हुई है उसमें Pariksha Refresher online law classes से 22 स्टूडेंट 22 स्टूडेंट इंटरव्यू दे रहे हैं। चार स्टूडेंट हायर जुडिशियल का इंटरव्यू देने जा रहे हैं। तो ये सब सफलता है Pariksha Refresher Law क्लासेस पर स्टूडेंटों को मिलती रहती है। तो जो लोग Pariksha Refresher Law क्लासेस को ज्वाइन करना चाहें वो ज्वाइन कर सकते हैं। वो दो नंबर शो कर रहे हैं आपके स्क्रीन पर, उनमें से किसी भी नंबर पर आप व्हाट्सअप लिख दीजिएगा कि मुझे क्लास ज्वाइन करना है, आपको उसके बारे में पूरी जानकारी सिस्टमेटिक रूप में दे दी जाएगी। डियर स्टूडेंट, चलिए 16 अक्टूबर 2024 एक ऐतिहासिक घटना है जो 16 अक्टूबर 2024 को न्याय की देवी की नई प्रतिमा लगाई गई ऑनरेबल Supreme Court में। यानी कि जो देश का सबसे बड़ा कोर्ट है, एपेक्स कोर्ट है, जिसको हम लोग Supreme Court कहते हैं, वहाँ पर न्याय की देवी की नई प्रतिमा लगाई गई ऑनरेबल Chief Justice के द्वारा। न्याय की जो देवी की नई प्रतिमा लगाई गई उसमें और पुराने में क्या-क्या चेंजेस है जो आप लोग के एग्जामिनेशन के पॉइंट ऑफ व्यू से ज़रूरी है। सबसे पहले आंखों पे जो काली पट्टी लगाई हुई थी न्याय की प्रतिमा पुराने पे, उसको हटा दिया गया है और जो उन्होंने हाथ में तराजू ले, तलवार ले रखा था उसको हटा दिया गया है। ये जो अब नई प्रतिमा आई है उसमें दाहिने हाथ में न्याय की प्रतिमा ने तराजू ले रखा है, जो समाज में बराबरी का प्रतीक बताता है कि समाज में सभी लोग बराबर है, न कोई छोटा है, न कोई बड़ा है, न कोई ऊंच है, न कोई नीच है, सब लोग बराबर है, विधि के समझ सभी लोग समान हैं। जो दाहिना दाहिने हाथ में तो उन्होंने तराजू ले रखा है और न्याय की नई प्रतिमा में जो बायां हाथ है जिसमें उन्होंने तलवार ले रखा था, जो ये उस समय प्रतीक होता था दंड देने का, अब उसके जगह पे संविधान लिया है। तो दाहिने हाथ में न्याय की प्रतिमा ने तराजू लिया है और बाएं हाथ में उन्होंने संविधान लिया है। आंखों से पट्टी हटा दी गई है और जो ये न्याय की प्रतिमा की मूर्ति है वो सफ़ेद रंग में, मूर्ति जो है सफ़ेद रंग है, सफ़ेद स्क्वायर प्लेटफॉर्म पर इस मूर्ति को रखा गया है। देखिए, जो अभी तक न्याय की मूर्ति थी वो ब्रिटिश पीरियड की थी और सत्रहवीं शताब्दी में यूनान की देवी को, जिनका नाम जस्टिया था, उसको एक अंग्रेज न्यायाधीश भारत लाए थे और अठारहवीं शताब्दी से उसको न्याय का प्रतीक मानने लगे और जितने भी न्यायालय उस समय के भारत में थे और स्वतंत्रता के बाद भी थे, वहाँ पर ये न्याय की प्रतिमा लगी होती थी, जिसमें वो जो न्याय की प्रतिमा होती थी वो काला कपड़ा अपनी आंखों पे लगाई रहती थी, जिसका ये प्रतीक होता था कि वो निष्पक्ष है, वो किसी को पहचानती नहीं, केवल साक्ष्यों के आधार पर न्याय दिया जाता है। और बाएं हाथ में तराजू लिया था, दाहिने हाथ में तलवार लिया था, जो दंड का प्रतीक था। ये औपनिवेशिक काल के इस परंपरा को भारत सरकार ने बदलने की पूरी कोशिश किया। जैसा आप लोग जानते हैं कि अभी 1 जुलाई 2024 से औपनिवेशिक काल के तीन दंडात्मक Law को हटाया गया, भारतीय दंड संहिता आईपीसी को हटाया गया, उसके जगह पर भारतीय न्याय संहिता बीएनएस लाया गया। दूसरा, दंड प्रक्रिया संहिता 1973 को हटाया गया, उसके जगह पर भारतीय नागरिक सुरक्षा संहिता लाया गया। तीसरा, भारतीय जो साक्ष्य अधिनियम था, इंडियन एविडेंस एक्ट था, उसको हटा के बीएसए लाया गया, भारतीय साक्ष्य अधिनियम लाया गया। तो तीन पुराने कानून जो ब्रिटिश औपनिवेशिक काल के थे, जो दंडात्मक स्वरूप के थे, उसको हटाया गया और अब ये कहा गया कि न्याय दिया जाएगा, न कि दंड दिया जाएगा। इसीलिए नई जो प्रतिमा न्याय की देवी की है, उसमें तलवार हटा दिया गया है, संविधान पकड़ा दिया गया है, संविधान दे दिया गया है कि देश अब संविधान के अनुसार चलता है, न्याय जो है संविधान के अनुसार चलता है। जो न्यायालय होता है वह तथ्यों को ध्यान में रखता है, साक्ष्यों को ध्यान में रखता है, विधि के उपबंधों को ध्यान में रखता है और तब न्याय अपना कोई निर्णय सुनाता है। तो डियर स्टूडेंट, अब ये आप लोग ध्यान रखिएगा कि जो न्याय की नई प्रतिमा है जो अब हम सब लोग के लिए सामने आ गई है, जिसको जब संविधान हमारा लागू हुआ था हम लोग उसको भारत माता की संज्ञा देते थे। अब 16 अक्टूबर 2024 से ये न्याय की नई प्रतिमा अब आप लोग को ध्यान में रखना है। एक बार हम ब्रीफ में फिर से आप लोग को रिवाइज कर दे रहे हैं। आंख पर से जो उनकी आंख पर काली पट्टी थी हटा दी गई है। नंबर दो, जो बाएं हाथ में उन्होंने तराजू पकड़ा था, अब दाहिने हाथ में तराजू दे दिया गया है। और जो दाहिने हाथ में वो तलवार ली हुई थी, अब उनके उस हाथ में उनको दे दिया गया है संविधान, कि देश अब संविधान के उपबंधों से चलेगा। तो डियर स्टूडेंट, आप लोग वीडियो को लाइक किया करिए, कमेंट ज़रूर लिखा करिए कि आप लोग के कमेंट्स हम बहुत इंपॉर्टेंट हमारे लिए होते हैं। हम उसी कमेंट्स के बेसिस पर अगला कोई वीडियो बनाने का प्रयास करते हैं। तो ये आज आप लोग के लिए बहुत इंपॉर्टेंट था कि जो यूनान की देवी थी जस्टिया, जिनके नाम पर जस्टिस वर्ड आया है, और जो न्याय के प्रतीक थी, उसको 16 अक्टूबर 2024 से हटा दिया गया है और नई प्रतिभा हम लोग के सामने ला दिया गया है। और इसीलिए इसकी शुरुआत सबसे बड़े apex court honourable supreme court से हमारे महा जो हमारे ऑनरेबल Chief Justice हैं जस्टिस DY Chandrachud जी ने इसका अनावरण किया। बहुत बहुत धन्यवाद डियर स्टूडेंट, अगले वीडियो के लिए रेडी रहिए। धन्यवाद।